हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। एट Home Cooking में आपका मोस्ट वेलकम है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, आज मैं बहुत ही टेस्टी बिना गैस जलाए बनाऊँगी पेड़ा, जिसकी रेसिपी बहुत ही आसान है, बहुत ईज़िली आप घर पे बना सकते हैं और बहुत कम सामानों के साथ। तो जिसके लिए मैं ये बिना छिलके वाला Roasted Chana ली हूँ। आप इसकी जगह पे Roasted चने का दाल भी ले सकते हैं, लेकिन वो सॉल्टी ना हो, एकदम सादा हो। और डेसिकेटेड कोकोनट ली हूँ और ये ली हूँ मिश्री। मिश्री के जगह पे आप चीनी या गुड़ का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम मिक्सर जार में डाल रहे हैं चना, Roasted Chana. उसके बाद हम 10 से 12 काजू डालेंगे। काजू बिल्कुल भी ऑप्शनल है, आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। और इसमें हम डालेंगे हरी इलायची के दाने। ये तीन हरी इलायची के मैं दाने डाल रही हूँ और सभी को मैं अच्छे से पीस के पाउडर फॉर्म में कर ली हूँ, देख सकते हैं आप। अब इसको हम छान लेते हैं ताकि इसमें थोड़े भी टुकड़े ना रहें, जैसे कि चने के या फिर काजू के टुकड़े ना रहें, जिससे पेड़ा बहुत सॉफ्ट बनेगा और क्रैक नहीं आएगा। थोड़ा थोड़ा करके मैं छान ले रही हूँ। पेड़ा बहुत ही टेस्टी बनता है फ्रेंड्स। एक और पेड़ा की रेसिपी मेरे चैनल पे है, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं, शायद आपको पसंद आ जाए। तो देख सकते हैं सब छान ली हूँ और इतने थोड़े से बस निकले हैं, इसको अलग फेंक दे रही हूँ मैं। अब ये फाइन पाउडर रेडी है। अब सेम जार में मैं मिश्री डालूँगी। आप इसकी जगह पे गुड़ या चीनी भी ले सकते हैं। और कितना लेना है मीठा, आपको कितना बनाना है उस हिसाब से आप मिश्री लीजिएगा। उसके बाद इसमें हम डाल दे रहे हैं डेसिकेटेड कोकोनट, जो आधा कप है। और सभी को मैं फ़ाइन पाउडर बना दी हूँ। एकदम फाइन पाउडर बना है, इसमें थोड़ा भी क्रिस्टल नहीं है चीनी का। अब इसको हम चने में डाल देंगे।
डेसिकेटेड कोकोनट की जगह पे जो नारियल का गोला आता है उसे भी आप ग्रेट करके और इसमें डाल सकते हैं, उससे भी ये पेड़ा बहुत ही टेस्टी बनता है। सभी को डालने के बाद मैं चार टेबल स्पून गरम घी डाल रही हूँ।
अब इसे बहुत ही अच्छे से हम हाथों से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसको देखेंगे ये लड्डू की तरह बध जा रहा है या नहीं। अगर लड्डू की तरह नहीं बधेगा तब आप इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर दीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छे से बध जा रहा है। तब इसमें हम डाल देंगे दूध। दूध बहुत थोड़ा-थोड़ा करके डालिएगा, बिल्कुल भी ज़्यादा डाल के गलती नहीं कीजिएगा। देखिए मैं थोड़ा सा डाल रही हूँ, इतना इनफ, तीन से चार टेबल स्पून इसमें बस गया होगा दूध, बस इतना इनफ है। अब इसको मैं अच्छे से मिक्स करके रख दूँगी। डेसिकेटेड कोकोनट और चना होता है ना, बहुत ज़्यादा पानी एब्जॉर्ब करता है, तो इतनी होनी चाहिए इसकी थिकनेस। और इसको मैं जब ढक के रख दूँगी दस मिनट के लिए तो ये और ज़्यादा थिक हो जाएगा। तो अब मैं इसको दस मिनट के लिए ढक के रख दे रही हूँ।
तो अब पूरे दस मिनट हो गए थे तो हाथों पे देखिए मेरे दोनों हथेलियों पे घी लगे हुए हैं। अब इसमें से छोटे छोटे बॉल्स मैं लूँगी और मैं दूँगी पेड़े का शेप, जो ट्रेडिशनली पेड़े का शेप होता है मैं वही दे रही हूँ। आपके पास अगर सांचे हो ना तो आप सांचे में भी दे सकते हैं, उसमें भी बहुत अच्छे अच्छे डिज़ाइन आते हैं। अब मैं ऊपर से थोड़ा सा बादाम का कतरन लगा दे रही हूँ। मेरे पास पिस्ता ख़त्म हो गया था, इसलिए मैं ये बादाम के कतरन लगा रही हूँ। अगर मेरे पास पिस्ता होते तो मैं पिस्ता का ही कतरन लगाती। तो फ्रेंड्स, फटाफट से बन गई ना इतनी टेस्टी पेड़े। तो कैसी लगी आप ज़रूर बताइएगा। अगर अच्छी लगी तो लाइक करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। आप लोग लाइक नहीं करते हैं फ्रेंड्स, अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, नहीं अच्छी लगे तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। और चने के तो बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए चने का पेड़ा बना के। और रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।